नमस्कार, आज है 18 अक्टूबर 2024 और आज के डेली current affairs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का क्वेश्चन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया है या किसने भी मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? इसका जवाब आपको बाद में मिल जाएगा। क्वेश्चन शुरू करने से पहले कल का क्विक रिवीजन देखते हैं, यानी कि 17 अक्टूबर 2024 के प्रमुख सवाल कौन से थे, एक बार देख लीजिए। हाल ही में किसे भारत में मालदीव का राजदूत नियुक्त किया गया था? एसात आजिमा को। हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने बृहस्पति के चंद्रमा को यूरोपा के अध्ययन के लिए यूरोपा क्लिपर लॉन्च किया था? नासा। हाल ही में एससीओ की तेईसवीं बैठक की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? इस्लामाबाद। हाल ही में किसे भारतीय सेना द्वारा किस युद्ध में शहीद हुए नायकों के लिए एक माह का श्रद्धांजलि कार्यक्रम शुरू किया था? इसका सही जवाब था उन्नीस सौ बासठ। हाल ही में दिवंगत अतुल परचुरे का संबंध किस क्षेत्र से था? फिल्म। हाल ही में जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? उमर अब्दुल्ला। अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? 17 अक्टूबर को। हाल ही में किसे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया था? रश्मिका मंदाना। हाल ही में किसके द्वारा सुरक्षित विदेश यात्रा के लिए संशोधित ई माइग्रेट पोर्टल और मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया था? एस जयशंकर। हाल ही में किस राज्य द्वारा बाढ़ के खतरे को कम करने के लिए एक सौ उनतीस आर्द्र भूमि को पुनर्जीवित करने की घोषणा की गई थी? असम। चलिए आज का current affairs शुरू करते हैं। हाल ही में किसने उच्चतम न्यायालय में न्याय की देवी की प्रतिमा का अनावरण किया है? देखो यहाँ पर ये थोड़ा सा गलत हुआ है, न्याय की देवी की प्रतिमा। ये फोटो देख लीजिए जरा आप। इससे पहले कभी भी आपने न्याय की देवी को देखा होगा तो उनके हाथ में यहाँ पर एक तलवार होती थी और आंखों पर पट्टी होती थी और इसके ऊपर बहुत सारे मीम्स भी बनते थे। हालांकि देखो उसके पीछे भी एक तर्क दिया जाता था कि जो कानून होता है वो वाकई में अंधा होता है और कानून को अंधा होना चाहिए। देखो इसके पीछे रीज़न क्या होता है कि देखो जब भी अगर अंधा नहीं होगा तो वो भेदभाव कर सकता है, ये तर्क दिया जाता था, लेकिन ऐसा नहीं है, अब थोड़ा सा चेंज हुआ है। देखो क्या क्या चेंज हुए हैं। पहला चेंज तो आंखों से पट्टी हटा दी गई है, यहाँ पर हुआ करती थी। और पहले यहाँ पर ना इस हाथ में, याद रखिएगा ये हैंड कौन सा है, कभी कभी सवाल पूछा जाता है, जैसे कि एक सवाल पूछा गया था कि जो डांसिंग गर्ल है उसे किस हाथ में चूड़ियाँ होती हैं, तो उसी प्रकार से सवाल पूछ सकता है कि जो न्याय की देवी होती है उसके कौन से हाथ में पहले तलवार हुआ करती थी। तो यहाँ पर तलवार हुआ करती थी, बट अब तलवार की जगह पर यहाँ पर एक संविधान की क्या होती है, पूरी की पूरी ये किताब होती है। ये बताता है कि अब देश में क्या चलेगा, मालूम आपको, कानून का राज चलेगा। तलवार मतलब वो शक्ति वाला पावर, पहले तलवार जो था वो किसका पावर हुआ करता था, शक्ति का पावर हुआ करता था, बट अब यहाँ पर क्या आ गई है, तलवार की जगह पर संविधान की किताब रखी गई है। मूर्ति जो है सफेद रंग की है, जो सफेद स्क्वायर, ये यहाँ पर आप देख रहे हो ये पूरा का पूरा एक स्क्वायर है, इसके ऊपर मूर्ति को रखा गया है, याद रखिएगा। और ये बिल्कुल सेम है। दाएं हाथ में क्या है भाई साहब, तराजू है, और तराजू किस चीज का प्रतीक होता है, बराबरी का, इक्वलिटी का प्रतीक होता है, याद रखिएगा, ठीक है। और परिधान, परिधान मतलब जो ये पूरा जो अटायर है उनका, है ना, आउटर अटायर, ये परिधान पूरे हैं, ये भारतीय शास्त्रीय नृत्य का एक परिधान है, याद रखिएगा। Lady of lady of justice का नया स्टेचू है, याद रखिएगा। धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, जिन्हें हम डी वाई चंद्रचूड़ के नाम से भी जानते हैं, इन्होंने इसका अनावरण किया है। कौन है धनंजय, मतलब चंद्रचूड़ कौन है? वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस है, याद रखिएगा, मुख्य न्यायाधीश हैं, जो कि कौन से नंबर के हैं? पचासवें नंबर के हैं, याद रखिएगा, भूलना नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट अट्ठाईस जनवरी को इसकी स्थापना की गई थी, 1950 में स्थापना हुई थी, याद रखिएगा। और अभी वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में 33 जज होते हैं और इनके अलावा एक मुख्य न्यायाधीश होता है जिसे हम चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कहते हैं। सवाल क्या बन सकता है, सुप्रीम कोर्ट के प्रथम जज क्या कौन थे, है ना, मुख्य न्यायाधीश, जज नहीं, मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो उनका नाम था एच जे कानिया, जिसे हम कानिया कहते हैं या कनिया कहा जाता है। और अभी तक सुप्रीम कोर्ट में टोटल कितने चीफ जस्टिस बन चुके हैं? पचास, क्योंकि पचासवें नंबर के कौन है? डी वाई चंद्रचूड़। उन पचास वाले, ये उन पचास वाले रहे, ये अड़तालीस वाले रहे और ये सैंतालीस नंबर के जज थे, ठीक है ना। जब भी हम क्वेश्चन बनाते हैं तो हम बहुत प्यार से बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन रखते हैं ताकि भविष्य में कोई भी सवाल हमारा गलत ना हो। तो ये चार सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं, क्रम से याद रख सकते हैं आप लोग। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर प्रस्थान करते हैं। हाल ही में एच डी एफ सी bank द्वारा किस देश में अपनी ब्रांच खोली गई है? थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक ज़्यादा हो रही है, अगली बार ध्यान रखा जाएगा। यहाँ पर ये ब्रांच है ना, ब्रांच है ये, तो इसका सही जवाब है सिंगापुर। तो H D F C bank ने सिंगापुर में अपनी ब्रांच खोलने की घोषणा की है, ये बात याद रखना आपको। चलिए, वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे कब मनाया जाता है? एनेस्थीसिया क्या होता है? देखो आप लोगों में से बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन कुछ लोग जानते होंगे। देखो जब हम भी कभी बीमार होते हैं, कोई भी हमारी सर्जरी वगैरह होती है, तो हमें एक इंजेक्शन लगाया जाता है, उस इंजेक्शन को एनेस्थीसिया कहा जाता है, जिसे हम बोलते हैं बेहोशी का इंजेक्शन। तो हर साल 16 अक्टूबर को एनेस्थीसिया डे मनाया जाता है, याद रखिएगा। वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे कब मनाते हैं? हर साल 16 अक्टूबर को मनाते हैं। And this day also recognise the anaesthesia professional वगैरह जो भी, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। देखो याद रखिएगा, एनेस्थीसिया लगाने वाला जो डॉक्टर होता है वो अपने आप में बहुत वैल्यू करता है, क्योंकि कितना डोज देना है, कितनी मतलब एज वगैरह बहुत सारी चीज़ें काउंट की जाती है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। And every year to raise awareness about the importance of anaesthesia in medicine, this day is celebrated sixteen of October. चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर प्रस्थान करते हैं। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश द्वारा मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है अल्जीरिया। अल्जीरिया ने अभी क्या है, अल्जीरिया के दौरे पे गई थी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, और अल्जीरिया ने जो है उनको इस पुरस्कार मतलब एक, एक प्रकार की मानद उपाधि दी है, याद रखिएगा। अल्जीरिया की राजधानी क्या है? याद रखिएगा अल्जीयर्स। अल्जीयर्स वहां की राजधानी है। और अल्जीरिया की जो करेंसी है वो है दिनार।
अगर लोकेशन देखें हम अल्जीरिया की तो इधर ये मोरक्को होता है जो कि स्पेन से जुड़ा हुआ है, याद रखिएगा ये है मोरक्को, ये मोरक्को होता है पहला देश, दूसरा है अल्जीरिया, तीसरा है ट्यूनिशिया, लीबिया और इधर इजिप्ट। तो याद रखिएगा ये साउथ अमेरिका, सॉरी, अ, जो अफ्रीका महाद्वीप है उसका एक देश है अल्जीरिया। अल्जीरिया साउथ अफ्रीका का सबसे बड़ा देश कहलाता है, कहलाता क्या होता ही है। पांचवा सवाल देखिए, हाल ही में किसे आंतरिक सुरक्षा मामलों के विशेष सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? और इसका सही जवाब है प्रवीण वशिष्ठ। प्रवीण वशिष्ठ आईपीएस ऑफिसर हैं और इनको, अ, आंतरिक सुरक्षा मामलों के विशेष सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। ये शिवगामी सुंदरी का स्थान लेंगे, मतलब इससे पहले कौन थी भाई साहब? शिवगामी सुंदरी नंदा थी, वो भी आईपीएस ही थी। अब उनकी जगह पर कौन आने वाले हैं? प्रवीण वशिष्ठ आने वाले हैं। आज का छठा सवाल है, हाल ही में किस राष्ट्रीय उद्यान को भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र घोषित किया गया है? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र, इसका मतलब पहला हमको पता होना चाहिए, तो पहला कौन था? नामदफा। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है, रट्टा मार लीजिएगा। और ये भारत का पहला तितली विविधता केंद्र था। अभी दूसरा कौन बना है? काजीरंगा नेशनल पार्क। और काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पर है? असम में है, जिसे कि भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र घोषित किया गया है। अब देखो यहाँ से एक सवाल बन सकता है, वो सवाल ये बनेगा कि असम में कितने नेशनल पार्क हैं? तो टोटल असम में सात नेशनल पार्क है, याद रखिएगा सात नेशनल पार्क है। इनका फोटो देख लीजिए आप लोग। देखो असम के दो नेशनल पार्क बहुत फेमस है, एक तो काजीरंगा, और काजीरंगा नेशनल पार्क को नेशनल पार्क घोषित कब किया गया था? ये इंपॉर्टेंट सवाल बन सकता है, याद रखिएगा 1974 में, 1974 में इसे नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था। और काजीरंगा क्यों फेमस है? देखो ये फेमस है एक सींग वाले गेंडे के लिए। ये होता है एक सींग वाला गेंडा जो भारत में काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है। इसके अलावा असम में सात नेशनल पार्क होते हैं, तो एक तो काजीरंगा आपको याद रखना है, वेरी फेमस मानस, मानस भी बहुत फेमस नेशनल पार्क है। इसके अलावा यहाँ पर रेमोना, नामेरी, ओरांग, इसके अलावा Dehing Patkai and Dibru Saikhowa national park पाए जाते हैं। टोटल सेवन नेशनल पार्क पाए जाते हैं कहाँ पर? असम में। और very famous Kaziranga and Manas, मैंने बता दिया था नामदफा कहाँ पर पाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। अगला सवाल देखिए, हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड जिसे हम बोलते हैं एनएसजी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। तो एनएसजी की स्थापना कब हुई थी? देखो एनएसजी की स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1984 को हुई थी, ठीक है। तो 16 अक्टूबर को हर साल एनएसजी अपना स्थापना दिवस मनाता है।
अब एनएसजी जो है इसकी स्थापना क्यों की गई थी? देखो क्या हुआ था, आपको पता है कि 1984 में एक ऑपरेशन हुआ था, operation blue star. Operation blue star का संबंध किस चीज से है? तो याद रखिएगा यह है गोल्डन टेम्पल से संबंधित है। क्या हुआ था, ऐसा इनपुट मिला था कि जो गोल्डन टेम्पल है जिसे हम स्वर्ण मंदिर के नाम से जानते हैं, वहां पर कुछ आतंकवादी छिपे हुए हैं, ठीक है, टेररिस्ट ग्रुप के कुछ लोग वहां पर हैं। तो आर्मी को उस ऑपरेशन ब्लू स्टार के तहत, अ, हमारी जो आर्मी थी वो अंदर गोल्डन टेम्पल में गई थी, जिसका बहुत ज़्यादा विरोध हुआ था, ठीक है। तो ऐसा भविष्य में कोई ऐसी, अ, कोई, अ, इवेंट ना हो इस टाइप के, तो इसके लिए एनएसजी का गठन किया गया था। और एनएसजी के कमांडो होते हैं, आपने देखो इस प्रकार के कमांडो देखे होंगे, एनएसजी के कमांडो। तो एनएसजी की स्थापना की गई थी 16 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को और इसको हो गए हैं टोटल 40 साल। इसलिए इस साल एनएसजी ने अपना 40वां स्थापना दिवस मनाया है, ये बात आप याद रखिएगा। चलिए अगले सवाल की ओर प्रस्थान करते हैं। हाँ, एक सवाल और बन सकता है एनएसजी से कि एनएसजी जो होता है वो कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। याद रखिएगा, अ, गृह मंत्रालय जिसे हम बोलते हैं, अमित शाह जी जो हैं वो जिस मंत्री हैं, गृह मंत्री हमारे वर्तमान में। और एक सवाल अच्छा आ सकता है कि जो ये आदर्श वाक्य थीम या मोट्टो क्या है इसका, तो याद रखिएगा ये बोलते हैं सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा, सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। ये क्या होता है, एक ध्येय वाक्य होता है या आदर्श वाक्य होता है, किसका होता है ये, एनएसजी का, सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। और गृह मंत्रालय के अंडर में एनएसजी आती है। हाल ही में सातवीं अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन सभा, है ना, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो सम्मेलन हुआ है वो कहां पर हुआ है, और इसका सही जवाब है नई दिल्ली में। देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। देखो क्या होता है, सोलर एनर्जी को प्रमोट करने के लिए याद रखिएगा 2015 में एक जलवायु परिवर्तन सम्मेलन हुआ था, कहां पर, पेरिस में। और वहां पर यह डिसाइड हुआ था कि जो भी कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में जो देश पाए जाते हैं जिनकी संख्या लगभग 121 है, ये देश बहुत आइडल कंडीशन होती है इन देशों में सोलर एनर्जी के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सूर्य का प्रकाश पूरे 12 महीने में अधिकांश रहता ही है। तो इन देशों ने मिलकर एक संगठन बनाया इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसका हेड बनाया गया किसको, भारत को बनाया गया था। याद रखिएगा इसका एचक्यू पूछ सकता है, वो है गुरुग्राम में है, याद रखना गुरुग्राम गुड़गांव को कहा जाता है। तो क्या हुआ, इन सबको प्रमोट करने के लिए इस बार एक सभा का आयोजन किया जा रहा है। मेन मकसद क्या है, मेन मकसद जो है वो है सोलर एनर्जी को प्रमोट करना। तो याद रखिएगा इंटरनेशनल सोलर फेस्टिवल का ऑर्गेनाइज किया जाएगा 5 से लेकर 6 सितंबर को। ये पुराना लगा हुआ है यहाँ पर, है ना, ये तो थोड़ा मतलब सितंबर में एक फेस्टिवल होता है उसका लगा हुआ था ये फोटो, तो थोड़ा सा गलत लगा हुआ है ये। बट एक सभा होने वाली है, एक मीटिंग होने वाली है, और वो होगी कब, नवंबर में होगी। याद रखिएगा नवंबर 2024।
चौबीस में होगी, इस बात को याद रखिएगा। ये फोटो में थोड़ा सा मिस्टेक है ना, ये सितंबर में जो इवेंट हुआ था उसका फोटो लग गया, ध्यान नहीं रहा, इसको इग्नोर करना है इतने को। तो इंटरनेशनल सोलर फेस्टिवल था, यहाँ पर सोलर अलायंस की बैठक होने वाली, मीटिंग होने वाली है, वो कहाँ होने वाली है? वो नई दिल्ली में होने वाली है। चलिए नाइन्थ सवाल देखते हैं आज का हम। हाल ही में किसके द्वारा हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली गई है? याद रखिएगा, ये हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे था और इसका सही जवाब है नायब सैनी। नायब सैनी को हरियाणा का मुख्यमंत्री चुना गया है। अनिल विज, कृष्णलाल पंवार, विपुल गोयल, इन्होंने भी कैबिनेट मिनिस्टर के रूप में शपथ ली है, याद रखिएगा। अभी करंट में जो मुख्यमंत्री थे हरियाणा के, वो भी कौन थे? नायब सैनी ही थे। हरियाणा की बात करें हम तो ये रहा उनका फोटो। हरियाणा की क्या बात करें भाई साहब, तो हरियाणा की दो बात कर लीजिए। बोले सर, एक तो स्थापना बता दो कि हरियाणा की स्थापना कब की गई थी, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। एक नवंबर को हरियाणा अपना स्थापना दिवस मनाता है, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को स्थापना हुई थी। मुख्यमंत्री तो आपको पता चल ही गया है कौन है, नायब सैनी। बट राज्यपाल कौन है वहां के? बंडारू दत्तात्रेय वहां के राज्यपाल है। क्या हुआ हरियाणा में? नाइन्टी सीट्स के लिए विधानसभा के चुनाव हुए थे इस बार। पूरी संभावना ऐसी लग रही थी कांग्रेस बाजी मार देगी, लेकिन सत्ता परिवर्तन मतलब गेम चेंज कर दिया बीजेपी ने। बीजेपी लेकर आई अड़तालीस सीट्स और कांग्रेस को मिली सैंतीस सीट्स और पाँच सीट्स जो थी वो अदर पार्टियों को मिली। अब देखो क्या हुआ कि नब्बे सीट्स होती है जिसमें से मेजोरिटी कितनी है, बहुमत चाहिए थे छियालीस, बीजेपी की सरकार बन गई भैया। और आज मतलब सर आज के दिन से अब कौन काउंट होंगे वहां के मुख्यमंत्री के रूप में? नायब सैनी कहलाएंगे हरियाणा के मुख्यमंत्री। आज का अंतिम सवाल, हाल ही में सत्ताईसवीं भारतीय वन खेल प्रतियोगिता, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, कहां शुरू हुई? याद रखिएगा, और इसका सही जवाब है रायपुर। रायपुर क्या है? छत्तीसगढ़ की राजधानी किसे कहते हैं? रायपुर को कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और छत्तीसगढ़ के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन देख लीजिए। madhya pradesh से अलग हुआ था छत्तीसगढ़ एक नवंबर दो हज़ार को, मतलब छत्तीसगढ़ राज्य कब बना है? एक नवंबर दो हज़ार को। राजधानी क्या है? रायपुर। वहां पर डिस्ट्रिक्ट कितने हैं? तैंतीस जिले हैं छत्तीसगढ़ में, याद रखिएगा। और संभाग कितने हैं? पांच संभाग हैं, ठीक है। और वहां के गवर्नर की बात करें हम तो रामेन डेका वहां के क्या है, वर्तमान में गवर्नर हैं। चीफ मिनिस्टर कौन है? विष्णुदेव साय, बीजेपी की वहां पर सरकार है, जैसे madhya pradesh में भी होते हैं और राजस्थान में भी डिप्टी सीएम का कॉन्सेप्ट लेकर आई थी बीजेपी, इसलिए वहां पर भी दो डिप्टी सीएम पाए जाते हैं, अरुण साव और विजय शर्मा, दो डिप्टी सीएम है, याद रखिएगा छत्तीसगढ़ के। लेकिन हमें दो चीज याद रखना है, रमेन डेका और विष्णुदेव सहाय। विष्णुदेव सहाय वहां के मुख्यमंत्री हैं। ये रही लोकेशन। उसकी सीमा एक तो madhya pradesh से लगती है, ऊपर की तरफ उत्तर प्रदेश से लगती है, इधर जो लगती है झारखंड से, इधर उड़ीसा से लगती है, इधर महाराष्ट्र से लगती है, तेलंगाना से लगती है, आंध्र प्रदेश से भी हल्की सी सीमा उसकी टच होती है। तो ये रहा था पूरा अपना छत्तीसगढ़। तो याद रखिए ये था आज का अपना current affairs. I hope आपको अच्छा लगा होगा। Thank you, thank you very much for the discussion. आपका दिन शुभ हो। हैव.